तेज तर्रार छात्र नेता कनहिया कुमार को कॉंग्रेस पार्टी ने बड़ी जिम्मेदारी देते हुए अपनी छात्र विंग नेशनल इस्टुडेंट्स यूनियन ओफ इंडिया यानी की NSUI का प्रभारी निप्ट किया है। कॉंग्रेस के संग्ठर महासचीव केसी बेडों गोपाल ने एक प्रेज देज जारी कर ये चयानकारी दी। इससे पहले प्रुची गुपता NSUI की जिम्मेदारी संभाल लही थी जिन्होंने करीब धाई साल पहले पद से इस्तिफादी किया था। कनहिया कुमार को सितंबर 2021 में कॉंग्रेस पार्टी में राहूल गांदी ने शामिल करवाया था। के नजर आ है। भारत जोर यात्रा के दौरान वो काफी सक्रिय थी। पहले तो ये सवाल था कि उनको कॉंग्रेस बिहार से क्यों दूर रख रही है। बिहारी नहीं मलकी पूरे देश में चर्शा चली कि बिहार में गडवंदन की सहारे पार्टी है। इसी वज़ा से उनको वहां से दूर रखा गया। इसी बीच कनहिया कुमार के पास कोई बड़ी जिम्मधारी नहीं थी। सवाल उठ रहे थे कि कॉंग्रेस युवान निताओं को अनजर अंदाज कर रही है क्या उन्हें कोई बड़ा पत क्यों नहीं दे रही है। लेकिन अब कॉंग्रेस ने कनहिया कुमार को उनके कर्प के हिसाब से जिम्मधारी दी है। छात्र नेता को तोर पर उनकी पेहचान बनी है और देखा जाये तो छात्रों के बीच वो काफी पॉपलर है। ऐसे में कॉंग्रेस ने अपने चात्र संग्ठन का उन्हें प्रभारी बनाकर जिवाओं के बीच अच्छी पैट जवाने की एक मास्टर चाल चली है। साल 2015 में जेन्यू चात्र संग के अधक्षबनने के बाद से कनहिया कुमार को बता और चात्र नेता के तौर पर जाना जाता है। साल 2015 में CPI ने कनहिया को अपनी राश्ट्रिय कारेकारणी में शामिल किया था और इसके बाद 2019 के लोकसवा चुनाओं में भाजपा के फायर ब्रांड नेता गिर्दार संग को हराने के लिए अपने गिर्जले बेगुसरायल से लोकसवा चुनाओ लगा था। हलाकि चुनाओं में उन्हें गिर्दार सिंग के हाथों बड़ी हार का सामना करना बड़ा था। बता दे कनहिया कुमार का जन्द बिहार के बेगुसराय में ही हुआ है। वो अपनी पढ़ाई के दौरान भी छात्र अंदरों में काकी सक्रियत है। पटना में कॉलेज और कमर्स से उन्होंने अपनी छात्र राजनीत की शुरुआत की थी। तब करनहिया कुमार, NSY को मजबूत करेंगे। युवाओं को पार्टी से जोड़ने की कोशिश करेंगे। अपनी नए जिम्मेदारी से वो कॉंग्रेस और NSY दोनों को कैसे मजबूत करते हैं यह देखने वाली बात होगे। भ ो